हेलो स्टूडेंट्स, मैं Ashish Sir. आज के वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि Hcf kaise nikalte he नंबर्स का, कौन सी मेथड के through students, prime factorisation method के थ्रू। तो यहाँ पर ये नंबर्स दिए हुए हैं, हम इसका Hcf फाइंड करते हैं। जैसे फर्स्ट नंबर हमें क्या दिया हुआ है स्टूडेंट्स, 144 दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है स्टूडेंट्स, 144। तो इसका जब प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से हम 144 के पेयर्स निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे स्टूडेंट्स, इसको सबसे पहले छोटे नंबर से लेंगे। तो ये किसके टेबल में आता है स्टूडेंट्स, सबसे छोटे नंबर में 1 तो सभी के टेबल में आता है। इसके बाद 1 के बाद कौन सा नंबर रहता है, 2। तो 2 से जब इसको कैलकुलेट करेंगे, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, फिर टू टू ज़ा फोर, फिर वापस ये 2 से जाएगा स्टूडेंट्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, फिर देन यहाँ पर ये 1 बचा तो ये बन जाएगा ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर ये वापस से 2 से जाएगा, टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स, फिर 18 आ गया स्टूडेंट, वापस ये 2 से चला जाएगा, टू नाइन ज़ा एटीन। अब ये किससे जाएगा स्टूडेंट्स, 9 आ गया, 9 2 के टेबल में नहीं आता तो किससे जाएगा, ये 3 से जाएगा स्टूडेंट। तो थ्री थ्री ज़ा नाइन और लास्ट में क्या हो जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री। एक और टर्म दिया हुआ है one ninety eight, one ninety eight के भी ऐसे फैक्टर निकाल लेंगे स्टूडेंट्स। तो वन नाइन्टी एट के जब निकालेंगे तो ये भी किससे जाएगा, 2 से जाएगा स्टूडेंट्स। टू नाइन ज़ा एटीन, फिर यहाँ से 1 बचा तो ये क्या हो जाएगा, ये 18 बन जाएगा, फिर टू नाइन ज़ा एटीन। अब ये 99 है स्टूडेंट्स, तो 99 किसके टेबल में जाता है, 3 के टेबल में, 2 से नहीं जाएगा, तो ये 3 से लेते हैं अपन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन, वापस ये 3 से जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, फिर थ्री वन ज़ा थ्री। अब 11 आ गया, 11 किसके टेबल से जाता है, खुद 11 के टेबल से, तो इलेवन वन ज़ा इलेवन। अब Hcf जब फाइंड करेंगे स्टूडेंट्स तो इसमें जो कॉमन टर्म्स होते हैं, जो कॉमन पेयर्स होते हैं, उन्हीं को लिया जाता है। तो यहाँ पर दोनों में अगर देखा जाए तो 2 इसमें भी आ रहा है, 2 इधर भी आ रहा है, तो इसमें एक नंबर तो हमारा क्या हो गया, 2 हो गया स्टूडेंट्स। और क्या नंबर आ रहा है इसके अलावा, एक 3 नीचे आ रहा है, एक 3 यहाँ पर आ रहा है, तो ये 3 भी ले लेंगे स्टूडेंट्स। एक और 3 आ रहा है नीचे, ये 3 और ये 3, तो ये 3 भी ले लेंगे स्टूडेंट्स। बाकी कोई नंबर इसमें कॉमन नहीं आ रहा दोनों पेयर्स में, इसलिए इनका भी नंबर्स का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, यही इसका Hcf हो जाएगा। थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन इसका क्या हो गया स्टूडेंट्स, Hcf हो गया। Hcf का फुल फॉर्म क्या होता है students, highest common factor. I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.